आगरा के कमलानगर निवासी पर्वतारोही रोहित तिवारी ने अपने हौसले और बुलंद इरादे के बूते अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो को फतेह किया है। नए साल पर उन्होंने ये उपलब्धि हासिल की। 19,000 फीट और माइनस पंद्रह डिग्री तापमान पर उन्होंने माउंट किलिमंजारो पर इक्यावन सूर्य नमस्कार किए और समृद्ध उत्तर प्रदेश का मैसेज दिया। अब रोहित विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराने का लक्ष्य लेकर तैयारी में जुटे हैं।
आगरा के भूड़ का बाग निवासी रोहित तिवारी दिल्ली में एक ऑनलाइन एजुकेशन देने वाली कंपनी में कार्यरत हैं। रोहित ने बताया कि 1 जनवरी 2023 को उन्होंने अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो पर तिरंगा लहराया था। उन्होंने 25 दिसंबर से अपना मिशन शुरू किया था। रोहित ने दावा किया कि वो पहले भारतीय हैं जिन्होंने माइनस उन्नीस डिग्री पर 19,000 फीट पर योगा को प्रमोट किया। वहां पर उन्होंने इक्यावन सूर्य नमस्कार किया। मुझे वहां पर योगा करते देखे विश्व के सभी पर्वतारोही उनसे प्रभावित हुए। उन्होंने सबको योगा के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि सब आश्चर्यचकित थे कि इतनी ऊंचाई पर जहां सांस लेना मुश्किल हो रहा है, वहां पर ये लड़का सूर्य नमस्कार कर रहा है। उनका कहना है कि पूरे विश्व में उन्होंने योग की शक्ति का संदेश दिया। उस समय विश्व के विभिन्न देशों के करीब 50 पर्वतारोही वहां मौजूद थे। रोहित ने बताया कि उन्होंने माउंट किलिमंजारो की चोटी पर समृद्ध उत्तर प्रदेश का बैनर भी लहराया। इसके पीछे मकसद था कि सबको बताना कि उत्तर प्रदेश अब बदल चुका है, महिलाएं सुरक्षित हैं। यूपी में आए बदलाव के पोस्टर, जिसमें मेट्रो ट्रेन, एयरपोर्ट व अन्य परियोजनाएं हैं, उसे वहां पर लहराया। रोहित ने बताया कि उन्होंने मिशन सेवन कॉन्टिनेंट का लक्ष्य बनाया है। इसमें विश्व के अलग-अलग सबसे सात ऊंची चोटियों को फतेह करना है। माउंट किलिमंजारो के बाद अब उनका अगला लक्ष्य माउंट एवरेस्ट को फतेह करना है। इसके लिए वो अप्रैल में अपना मिशन शुरू करेंगे। माउंट एवरेस्ट के बाद वो यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस पर चढ़ाई करेंगे।